परदान मंतरी नरेंदर मोदी दी परदान की हेट आज नमी दिली विच होई केंदरी कैबनेट दी मीटिंग विच सहकारता खेतर दी मजबूती अते सरहदी पिंडां दी विकास लई कई एहम फैसले लए गए पत्तर कारानू इना फैसले दी जानकारी दिन दिया केंदरी सूचनाते परसारन मंतरी अनराग सिंग ठाकुर ने किहा कि सहकारता दी खेतर विच सरकार लगातार काम कर रही हे अते इस दिशा विचे कई कदम चुके गए ने उना किहा कि देश दियां दो लख पंचायतां विचे इस विले बहुपक्खी मुडली खेती क्रेडिट सुसाइटीज पैक्स दी सहूलत नहीं है अते इना पंचायतां विचे अगले पांच वर्यां दुरान नमिया पैक्स स्थापत की तिया जान गिया अनराग सिंग ठाकर ने किहा कि इस नाल देश विचे सहकारता खेतर नो होर वदेरे मजबूत्ती मिलेगी दो लाग पंचायतें ऐसी हैं जहां पर आज पैक्स की सुविधा एक तरह से नहीं है जहां पर अफसर है इन सब ख्षेतरों में कैसे हम कोपरिटिव सोसाइटीज को बल दें उनका गठन हो और उनको वाइबल कैसे बना सकें उस दिशा में आज एक कदम उठाये गया है तो दो लाग ऐसी अनकवर्ड पंचायतों को सैचुरेशन बेसिस पर नई पैक्स का स्थापित करने का निरने लिया गया है अगले पांच वर्षों में इसको पूरा किया जाएगा अनुराग सिंग ठाकुर ने किहा कि वाइबरेंट विलिज प्रोग्राम दो हजार बाई तेईतों दो हजार पच्ची चबी तक चलाया जावेगा अते इसलें चार हजार आटसो क्रोड रपे दी विवस्था कीती गई ये इस नाल पिंडा दा विकास कीता जावेगा अते सिर्फ सडकांदे विकास ते ही दो हजार पंच सो क्रोड रपे खर्च कीते जानगे तो वाइबरेंट विलिज प्रोग्राम संद फरेंशलियर दो हजार बाईस तेई से लेकर 25-26 तक इसको लागू किया जाएगा इसके लिए 4800 क्रोड पे का प्रावधान किया गया है जिसमें लगबग 2500 क्रोड पे सडकों के निर्मान पर खर्च होगा देश की उत्री सीमा के जो हमारे रन्नितिक महत्व के गाउं का समगर विकास इसमें हो ये सुनिशित किया जाएगा इन ख्षेतर के लोगों को अश्योर्ट लाइवलिहुड और रोजगार के अफसर मिलें ये प्रावधान किया जाएगा अनराग सिंग ठाकुर ने कहा कि पारत तिब्बत सीमा पुलिस आई टी बीपी दियां सत नवियां बटाय लेना गठित करन दीवी कैबनेट वलों मनजूरी दिती गई है इस तों इलावा एक सेक्टर हेड़ क्वार्टर दी स्थापना कीती जावेगी अते इस ते कुल 9400 क्रोडर पैदा बजट रख्या गया है